अगर हम अपने कंप्यूटर या Laptop का password change करना चाहते हैं तो इसको बहुत ही आसानी से हम चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे सर्च पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे कंट्रोल पैनल। ये देखो कंट्रोल पैनल यहाँ पे लिखा और यहाँ पे कंट्रोल पैनल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो हमारे पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हम यूज़र अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यूज़र अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये अकाउंट यहाँ पे आ जाएगा, डेल लोकल अकाउंट एडमिनिस्ट्रेटर, और ये जो है यहाँ पे पासवर्ड लगा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है पासवर्ड प्रोटेक्टेड। तो इसका मतलब ये है कि कंप्यूटर में पासवर्ड लगा हुआ है, तो हम इस पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे मैनेज अनदर अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ पे Dell local account administrator password protected, इस अकाउंट के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन हमारे पास आ जाएंगे। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है change the account name, change the password. तो हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे password change करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे चेंज the password यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है करंट पासवर्ड, यहाँ पे दूसरे नंबर पे लिखा हुआ है न्यू पासवर्ड, कि हमने ये करंट पासवर्ड जो पहले का पासवर्ड है वो यहाँ पे हम लिखेंगे। न्यू पासवर्ड जो अभी हमने नया पासवर्ड सेट करना है वो यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद कन्फर्म न्यू पासवर्ड, वही पासवर्ड लिखना है जो हम नया क्रिएट करना चाहते हैं वो यहाँ पे लिखना है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है टाइप ए पासवर्ड हिंट। अगर हम पासवर्ड का कोई हिंट यहाँ पे सेट करना चाहते हैं तो वो भी सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये दिया गया है करंट पासवर्ड, तो हम यहाँ पे जो हमारा करंट पासवर्ड है जो हमने अपने कंप्यूटर या Laptop में सेट किया हुआ है वो यहाँ पे लिखेंगे। तो करंट पासवर्ड है वन टू थ्री, ये हमने अपने कंप्यूटर में लगाया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे इसको चेंज करना चाहते हैं, वन टू थ्री नहीं, हम यहाँ पे one two three four five six ये पासवर्ड सेट करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे one two three four five six, ये नया पासवर्ड हमने यहाँ पे लगा दिया। इसके बाद कंफर्म न्यू पासवर्ड, यहाँ भी हम लिखेंगे one two three four five six, ये पासवर्ड हमने लगा दिया। अगर यहाँ पे इसका कोई हिंट हम यहाँ पे देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अगर नहीं भी यहाँ पे हिंट दिया हुआ है तब भी ये हम यहाँ पे पासवर्ड सेट कर सकते हैं। इसके बाद Change Password यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो Change Password पे क्लिक करने के बाद ये हमारे पास यहाँ पे अकाउंट आ जाएगा, Dell local account administrator password protected. तो यहाँ पे ये पासवर्ड प्रोटेक्टेड है। जब हम अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करेंगे तो जो पासवर्ड हमने पहले लगाया था वन टू थ्री, वो पासवर्ड हम नहीं भरेंगे। उसकी जगह हम वन टू थ्री फोर five six ये पासवर्ड भरेंगे, तभी हमारा कंप्यूटर या Laptop ओपन होगा, अदरवाइज़ ये ओपन नहीं होगा। तो इस तरह से हम पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि पासवर्ड को चेंज कैसे किया जाता है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।